अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कोकोनट बिस्किट की रेसिपी और बहुत ही हेल्दी तरीके से बनाएँगे। ना इसमें मैदा जाएगा, ना ही बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा और इसको हम बेक करेंगे कढ़ाई में। जो बिस्किट ना खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बहुत ही हेल्दी होते हैं। रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना। तो यहाँ पे ना मैंने थोड़ा सा नारियल ले लिया है क्योंकि मेरे पास ना नारियल का बुरादा ख़त्म हो गया था। आपके पास हो तो आप डायरेक्ट नारियल का बुरादा ही डाल सकते हैं। तो यहाँ पे ना नारियल को जो पीछे वाला इसका छिलका है वो मुझे छील लेना है। आप चाहे तो इसको रख के भी डाल सकते हैं, मगर ये थोड़ा सा काला काला लगेगा बिस्किट। तो यहाँ पे मैंने नारियल के पीछे का छिलका छील लिया है। अब हमें इसको ना बारीक करके खिरच लेना है। तो यहाँ पे ना मैंने बारीक वाला जो छन्नी थी मेरे पास पहले से ही थी, तो आपके पास लंबी लंबी वाली छन्नी मत लेना, बारीक वाली ले लेना। तो यहाँ पे मैंने सारा नारियल को खिरच के तैयार कर लिए। अब एक बॉयल ले लेंगे, उसमें डाल रही हूँ मैं तीन चम्मच घी। आप घी के जगह पे बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल के लिए बटर मेरे पास नहीं था तो मैंने यहाँ पे घी को डाला हुआ है। तो तीन चम्मच घी डालने के बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधा छोटा कप इसमें शक्कर डाल लेंगे। शक्कर हम मीठे के हिसाब से लेंगे, कम ज़्यादा या कर सकते हैं। तो यहाँ पे आधा कप हमें शक्कर डाल के ना इसको अच्छे से विस्कर से ना विस्क कर लेना है। आपके पास विस्कर है तो विस्क कर लेना, नहीं तो आप सिंपल सा जो विस्क करने वाला होता है उससे से भी आप कर सकते हैं। इसका इसे इतना फेंटना है कि एकदम इसका क्रीमी सा एक टेक्सचर होना चाहिए, एकदम फ्लफी सा क्रीमी सा, जैसे कि अंडे का होता है उसी टाइप में हमें इसको फेंट लेना है। जब तक हम इसको फेंट के नहीं बनाएँगे तब तक बिस्किट नहीं बनेंगे। तो यहाँ पे हमें ख़ास ध्यान रखना है, तो इसको शक्कर और घी को ना अच्छे से फेंट लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसको क्रीम के फॉर्म में फेंट लिया है। अभी हमें ना विस्कर को रख लेंगे साइड में। अब इसमें मैं सारे चीज़ें डालूँगी। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच इलायची पाउडर। अब इलायची पाउडर की जगह भी वेनिला एसेंस डाल सकते हैं। उसके बाद जो हमने नारियल को खीरच के रखा हुआ था घिस के, वो डाल लेंगे एक कप। मैंने यहाँ पे सारा डाल लिया है जितना भी मैंने खिरचा हुआ था, मैंने मगर मेजरमेंट कर लिया था। एक कप पहले डाला, थोड़ा सा बचा हुआ था। उसके बाद मैं ले रही हूँ एक बड़ा कप गेहूँ का आटा। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे गेहूँ का आटा ही लिया है, मैदा नहीं लिया है। आप चाहे तो मैदा भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। और उसके बाद आटा डाल के ना अच्छे से इसको सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो कि सारी इलायची पाउडर वगैरह सारी मिक्स हो जाए। हमें सूखा ही मिक्स करना है पहले, क्योंकि जो हमारा क्रीम बनाया था घी और शक्कर का वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। आप लोगों को मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, रेसिपी पसंद आ रही है तो लाइक करें, शेयर करें। तो यहाँ पे ना मैंने आटे को अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद मैं ले लूँगी एक छोटा कप दूध।
दूध हमें यहाँ पे मेजरमेंट से ही लेना है क्योंकि ज़्यादा हमें एक ही दम डाल के इसका पतला डो नहीं बनाना है। थोड़ा थोड़ा हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ना थोड़ा थोड़ा करके ना दूध ऐड कर लिया है और अभी भी ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड हार्ड डो बन रहा है। तो यहाँ पे हमें एकदम सॉफ्ट सा डो बनाना है, ना ही पतला हो ना ही एकदम घट्ट हो। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगी थोड़ा थोड़ा करके डालूँगी। कला कला के पहले हमें देखेंगे, जैसा ये जमेगा तब हम इसमें और दूध डालेंगे। तो यहाँ पे हमें और दूध चाहिए तो यहाँ पे मैं सारा दूध अभी डाल ले रही हूँ। तो आधा कप मैंने यहाँ पे दूध डाल लिया है, छोटा सा कप था से आधा कप मैंने यहाँ पे दूध डाल लिया है। डालने के बाद ना सारा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं छोटा कप था, उससे आराम से हो गया था और एकदम सॉफ्ट डो लगने के लिए तैयार है। तो यहाँ पे ना आटे को अच्छे से गून लेंगे। गूनने के बाद ना हमें जो सारा मिक्सचर है अच्छे से सॉफ्ट करके एक आटे की तरह हमें इसको गून लेना है। तो आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट किया था, आपकी रेसिपी बहुत ही आसान रहती है, बहुत ही अच्छी रहती है। तो thank you so much आप लोगों का दिल से, ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहना। और रेसिपी आप देख रहे हैं तो पूरी देखना। आपसे मैं यही कहूँगी कि आप लोगों के लिए मैं अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लाती रहूँगी, सिर्फ मुझे आपका सपोर्ट चाहिए। तो यहाँ पे ना मैंने अच्छे से आटे की तरह इसको गूंद लिया है। गूंदने के बाद ना हमें इसको थोड़ी देर ऐसे ही रख लेना है, क्योंकि ना आटा एकदम सॉफ्ट हो जाएगा तो हमें यहाँ पे गूंदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको गूंदना इसको बिल्कुल भी नहीं है। तो आप देख सकते हैं मैंने थोड़ी देर रख लिया था और रखने के बाद ना मैं इसको छोटे छोटे से पेड़े लूँगी और आप बड़े छोटे जैसे आपकी मर्ज़ी हो उस तरह का ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने आटा गूंदा नहीं था तो इसीलिए यहाँ पे आटा ना टूट रहा था। इसीलिए हमें क्या करना है, हल्का हल्का सा इसको, अब मैं बताती हूँ इसको कैसे हमें ये करना। आटे के जैसा गूंदेंगे तो इसी तरह से फटेंगे। हमें इसे ना इस तरह से गोल कर लेने हैं जैसे मैं कर रही हूँ। तो यहाँ पे हमें इस तरह से आटे आटे की तरह, आटे के जैसा पेड़े लड्डू बनते हैं ना उसी तरह से हमें कर लेना है। करके ना इसको हल्का सा प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे आटे की तरह गुना था तो ये फट रहा था, तो हमें लड्डू की तरह गुना है ना तो ये एकदम परफेक्ट बिस्किट के शेप में आ गया है। तो यहाँ पे हमें ऐसे ही करके सारे बिस्किट बना के तैयार कर लेने हैं। तो मैं यहाँ पे रख लूँगी इसको साइड में एक प्लेट में डाल के। तो सारे बिस्किट हम बनाएंगे। फिर से मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि मैंने बिस्किट कैसे बनाया था। ये आटे की तरह ही है, आटे के शेप में बनेंगे, मगर नहीं आप आटे की तरह इसको गूनेंगे तो फटने लगेंगे। फिर से मैंने वही सेम प्रोसीजर करके दूसरा वाला बिस्किट बना लिया है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, आटे की जैसे इसको हम जो पेड़ा गूंदते हैं ना उसी तरह नहीं गूंदना है। तो यहाँ पे ना सिर्फ हमें इसको लड्डू की तरह गूंदना है, लड्डू की तरह बनाना है, तो उसको प्रेस कर देना है। तो आप देख सकते हैं तो यहाँ पे हमारा दूसरा वाला बिस्किट भी बन के तैयार है। तो मैंने सारे बिस्किट बना के तैयार कर लिए। अभी हमें इसको बेक करने के लिए एक प्लेट या स्टीम करने के लिए आप डिब्बा ले सकते हैं, प्लेट ले सकते हैं। आपके घर में जो प्लेट वगैरह है इस तरह का आप ले सकते हैं, स्टील का प्लेट भी आप ले सकते हैं। मगर उसको क्या करना है बताती हूँ आगे, उसको कैसे स्टीम करने के लिए ये करना है हमें बेक करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने पतला वाला सा एक प्लेट ले लिया था, उसमें थोड़ा सा घी या आप ऑयल भी लगा सकते हैं, उसको अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से इसको ग्रीस कर, अगर आप बेक करने के लिए स्टील का प्लेट का यूज़ कर रहे हैं तो उसमें हमें थोड़ा सा ऑयल लगा के आटा झिटकना है तो जल्दी हमारे बिस्किट निकलेंगे। तो यहाँ पे मैंने बटर पेपर का यूज़ नहीं किया है तो घी मैंने लगा लिया था। तो अभी क्या करना है, मैं जो घी घी लगाने के बाद सारे जो बिस्किट है हमारे वो रख लेना है। मेरी सिर्फ एक ही गलती थी यहाँ पे कि मैंने बहुत सारे बिस्किट रख लिए एक साथ, मैंने छः या सात बिस्किट रख लिए थे। हमें यहाँ पे ऐसे नहीं करना है, एक प्लेट में तीन से चार बिस्किट हमें रखना है, क्योंकि ना एक दूसरे से चिपकेंगे। आगे मेरी वही गलती है, आगे आपको देखने को लिए मिल जाएगा, क्योंकि इसमें ज़्यादा बिस्किट के लिए बेक नहीं करना। आप अगर आप ओवन में या इसमें बड़ी से कढ़ाई में बेक करें बड़े से प्लेट में तो आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई को प्रीहीट करने के लिए रख लिया था। तो पंद्रह मिनट मैंने प्रीहीट किया था कढ़ाई को। अभी हमें क्या करना है, जो हमने प्लेट में जो बिस्किट को सेट किया हुआ था उसे हमें कढ़ाई में रख के 20 से 25 मिनट के लिए हमें यहाँ पे बेक करने के लिए रख लेना है। तो यहाँ पे मैंने लो फ्लेम रखूँगी, गैस की फ्लेम लो रखेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे बिस्किट बन के तैयार है। और जो मेरी घर से गलती हुई थी ना, तो वो एक ही हुई थी कि बिस्किट हमारे चिपक गए थे। ये ज़्यादा मैंने फिर भी मैंने एक बिस्किट निकाला था, इसमें से छः की छः एकदम पूरे चिपक गए थे, मगर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे। तो यहाँ पे हमारे सारे बिस्किट बन के तैयार है, एकदम जैसे हमें चाहिए थे गेहूँ के आटे के टेस्टी से बिस्किट। तो यहाँ पे आप ना ये चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे। तो आप देख सकते हैं आगे भी कलर बहुत ही अच्छा है और पीछे भी बहुत ही अच्छा कलर आया है। और ये रेसिपी मैं इसलिए शेयर कर रही हूँ, बहुत सारे लोगों के पास ओवन नहीं होता है, उसमें आप बेक करने के लिए बिस्किट बाहर से ही ला के खाना पड़ता है। तो इसीलिए आप प्लेट में भी बहुत ही आसानी से बेक करके बिस्किट को बना सकते हैं। बहुत ही आसान रेसिपी आप देख सकते हैं आगे और पीछे कलर दोनों मस्त आया हुआ था। और हम मैंने यहाँ पे लास्ट में ना इसको प्लेट में रख लिया था, तो आप देख सकते हैं इसी तरह से रखा था मैं, जैसे ये चिपके हुए थे उसी तरीके से। तो हमारे यहाँ टेस्टी से बिस्किट गेहूँ के आटे के बन के तैयार है और आप भी इसको बना के ज़रूर ट्राई करना। अब मैं इसको तोड़ के बताती हूँ। बहुत ही ज़्यादा क्रंची मार्केट वाले बिस्किट बन के तैयार हुए थे। आपके बच्चों को आप इस तरह से बना के रख सकते हैं, ये महीनों तक भी ख़राब नहीं होते हैं। तो आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।